टेलिविशन की वन ओद फेवेट बहू साक्षी तन्वर ने हाली में किया कुछ ऐसा जिसे सुन आप उन पर गर्व करेंगे द्रसल साक्षी ने एक बच्चे को गोद लिया है इस खुशकबरी के बारे में पताते हुए साक्षी ने कहा अपने मादर-पिताओं की दुआउ से और परिवार वालों की साहता की बदौलत मैंने एक बच्ची को गोद लिया है यह जल्द ही नौ महीने की हो जाएगी साक्षी ने इस प्यारी सी बच्ची का नाम रखा है दित्या साक्षी ने कहा कि दित्या को अपने जिंदगी में पाकर मैं बहुत ही जादा खुश हूँ दित्या मेरे दिल के बहुत करीब है और इसलिए मैं ये खुशी आप सबसे बाटना चाहती हूँ वेल आपको बता दे के साक्षी ने कहानी घर घर की बड़े अच्छे लगते हैं जैसे शोज में काम हिया है और वो हमें आखरी बार दंगल मूवी में नजर आई थी वेल साक्षी हमारे तरफ से आपको बिग बिग कॉंग्राजिलेशन्स टेलेविशन की लेटिस नूज और गॉसिप के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें टेलेविशन की वन और दे फेविट बहूत साक्षी तन्वर ने हाली में किया कुछ ऐसा जिसे सुन आप उन पर गर्व करेंगे द्रसल साक्षी ने एक बच्चे को गोद लिया है इस खुशकबरी के बारे में बताते हुए साक्षी ने कहा अपने मादर पिताओं की दुआओं से और परिवार वालों की साहिता के बदौलत मैंने एक बच्ची को गोद लिया है यह जल्द ही नौ महीनी की हो जाएगी साक्षी ने स्पियारी सी बच्ची का नाम रखा है दित्या साक्षी ने कहा कि दित्या को अपने जिन्दगी में पाकर मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ दित्या मेरे दिल के बहुत करीब है और इसलिए मैं ये खुशी आप सबसे बातना चाहती हूँ वेल आपको बता दे कि साक्षी ने कहानी घरगर की बड़े अच्छे लगते हैं जैसे शोज में काम किया है और वो हमें आखरी बार दंगल मुवी में नजर आई थी वेल साक्षी हमारे तरफ से आपको बिग बिग कॉंग्राजिलेशन्स टेलेविशन के लेटिस्ट न्यूस और गॉसिप के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें